नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल में। और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने यहाँ तक कर लिया था Microservice के अंदर कि हम लोगों ने एक user बना लिया था, Identity Server, आइडेंटिटी वाला जो प्रोजेक्ट है वो हमारा चल रहा है। तो हम लोगों ने क्लाइंट बनाया, रिसोर्सेज बनाए और हम लोगों ने स्कोप बनाया। एंड then finally हम लोगों ने एक डिफ़ॉल्ट रोल्स डाले एडमिन एंड user का, और उसमें हम लोगों ने यहाँ पर एक डिफ़ॉल्ट एडमिन भी बनाया था। अब उसके हम लोग क्लेम्स बनाएंगे एंड then what हम लोग एक कस्टमर बनाएंगे और उसके क्लेम्स बनाएंगे। तो क्लेम्स में हम लोग जो है नेम एंड रोल प्रॉपर्टी ही लेंगे। तो user मैनेजर से ही हम लोग जो है नया क्लेम्स डाल सकते हैं। तो user manager dot create async होता है, और जैसे कि user को डालने के लिए, ठीक है, वैसे ही सिमिलरली आप लोग जो है ऐड क्लेम एसिंक आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ऐड अगर मल्टीपल क्लेम्स हैं तो आप लोग ऐड क्लेम्स एसिंक डालें। और यहाँ पर हमारे पास जो है वो मल्टीपल क्लेम्स ही हैं, तो हम लोगों को, को जो क्लेम क्लास है वो एक एरे टाइप की बनानी होगी। तो न्यू और क्लेम्स किसके लिए आप लोग डाल रहे हैं, इस करंट user के लिए। इस करंट user को आप लोग जो है क्लेम असाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो इस बात को आप लोगों को समझना होगा कि जो क्लेम्स है वो पर्टिकुलरली किसी user को असाइन होते हैं, और जैसे कि रोल्स असाइन होते हैं वैसे ही क्लेम्स जो हैं वो भी असाइन होते हैं। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो user मैनेजर है उसको जो है क्लेम्स असाइन हम लोगों ने किया है। सिमिलरली रोल भी असाइन हम लोगों ने किया है, तो क्लेम्स भी हम लोग असाइन करते हैं। और यहाँ पर हमारे पास जो न्यू क्लेम है उसमें हम लोग JWT claim types जो है वो यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को भी पता है कि JWT claims types में आप लोग क्या यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों ने JWT claims types use किया है, new claim JWT claim types dot name, and जो claims types dot name property है उसमें आप लोग जो है user का जो नेम है वो डाल सकते हैं। और सिमिलरली आप लोग जो रोल क्लेम्स है उसमें आप लोग जो है रोल डाल सकते हैं, जो user का जो रोल है यानी कि एडमिन जो है उसका आप लोग रोल डाल सकते हैं। तो आप लोगों को पता है कि आप लोगों का रोल जो JWT claim types dot role and then finally आप लोग उसमें कौन सा रोल डालेंगे, एडमिन का रोल डालेंगे। तो बाय डिफॉल्ट हमारी जो क्लास है वो है common identity details dot admin, ठीक है। तो आप लोगों ने अच्छा, मैंने यहाँ पर मल्टीपल क्लेम्स डाले हैं, तो मैंने यहाँ पर लिखा है डॉट ऐड क्लेम्स एसिंक। यहाँ पर आप लोगों को लिखना है ऐड क्लेम्स एसिंक, क्योंकि ये मल्टीपल रोल्स हम लोग इसमें इंसर्ट कर रहे हैं। तो then what हम लोगों को क्या यूज करना है, क्लेम्स एसिंक, और यहाँ पर रिजल्ट इसको सेंड कर देना है। क्लेम्स वन के अंदर आप लोगों का क्या जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा। I hope इतना समझ में आ गया होगा आपको। जस्ट इसकी कॉपी आप लोगों को और पेस्ट करना है, ठीक है, इसी की कॉपी आप लोगों को करनी है।
अब यही चीज़ जो है आप लोग जो है user के लिए भी बना सकते हैं। तो user के लिए जस्ट मैंने कॉपी एंड पेस्ट कर दी और उसका जो रोल है वो हम लोग चेंज कर देंगे, और यानी कि कस्टमर के लिए। तो यही चीज़ आप लोगों को हर बार सीखनी है और यही चीज़ें आप लोगों को करनी भी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इतनी बात तो समझ में आ गई होगी आप लोगों को। एंड then next आप लोगों को क्या करना है, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर कुछ डिटेल्स जो है वो हम लोग चेक कर लेंगे। अब हम लोगों ने क्या बनाया, हम लोगों ने आइडेंटिटी Identity Server को कॉन्फ़िगर कर, कर दिया। एंड then what हम लोगों को क्या करना है, स्टैटिक डिटेल्स हम लोगों ने सेव कर दी। अब हम लोगों को क्या करना है, जो Product एपीआई है उसको हम लोगों को ऑथराइज करना है। ऑथराइज करने के लिए, सॉरी ऑथेंटिकेट करना है, सबसे पहले authentication होगा। तो हम लोगों को क्या करना होगा, जो प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल है Product एपीआई वाली, उसमें हम लोगों को authentication ऐड करना होगा। और बेयरर जो है हमारा, हम लोग बेसिकली जे डब्ल्यू टी जो यूज़ करते हैं वो बेयरर पैकेज बेयरर ही है। तो बेयरर जो है उसका, उससे रिलेटेड authentication हम लोग ऐड कर देंगे उसमें, ठीक है। और जो अथॉरिटी रहेगी हमारी, वो हमारी जो हम लोगों ने जो कॉमन डिटेल्स वाले में ऐड करी है वो हम लोग यूज़ कर लेंगे। जैसे Technology Keeda जो है वो हम लोगों ने ऐड करी थी तो हम लोग वो यूज़ कर लेंगे। तो ये डिटेल्स जो है हम लोग कस्टमर के लिए डाल देते हैं। तो बेसिकली आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि डिफ़ॉल्ट क्लेम्स कैसे बनाते हैं, user कैसे बनाते हैं, वगैरह वगैरह। एंड then इसको हम लोगों को सीड भी करना पड़ेगा, तो डाटा सीडिंग हम लोग कर देते हैं प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल में, ताकि ये जो है कॉल हो जाए। इतनी भी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो हम लोगों को क्या करना है, builder dot services dot add scope, scoped type की सर्विस जो है लाइफ टाइम सर्विस हम लोग यूज करते हैं इसमें। तो यहाँ पर आ गई आप लोगों के पास identity I D B initializer. And finally आप लोग आई डी बी इनिशियलाइजर के साथ साथ क्या यूज कर लीजिए, डी बी इनिशियलाइजर आप लोगों ने यूज किया है, डाटा सीडिंग आप लोगों ने कर दी। तो आई डी बी इनिशियलाइजर जो है एज स्कोप्ड आप लोगों ने डाल दी और उसे सीड भी करवा दिया। अब आप लोग इसको रन कर सकते हैं। जब आप लोग इसको रन रन कर लेंगे तो आप लोगों का जो डाटा है वो डाटाबेस में चला जाएगा, यानी कि डिफॉल्ट रोल आप लोगों का बन गया, क्लेम्स आप लोगों का बन गया, user आप लोगों के बन गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों को चेक करनी है। तो आप लोग जो है सर्वर में जा सकते हैं, सीक्वल सर्वर में, और वहाँ पर आप लोग मैनुअली चेक कर सकते हैं इन सभी चीज़ों को।
तो ASP.NET user check कर लीजिए, रोल्स चेक कर लीजिए वगैरह वगैरह, आप लोग ये चीज़ें जो है वो चेक कर लीजिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग चेक करने के बाद द नेक्स्ट वन, मैंने जैसा आप लोगों को बोला कि आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को कॉन्फ़िगर करना है, आप लोगों को प्रोडक्ट एपीआई को सिक्योर करना है। तो अगर आप लोगों को प्रोडक्ट एपीआई को कोई और ओपन ना कर सके, सिक्योर करना है, तो डेफिनेटली आप लोगों को क्या करना होगा कि आप लोगों को ऑथेंटिकेट जो एट्रीब्यूट है वो यूज़ करना होगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोगों को समझ में आ गई। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, जैसे डाटा सीडिंग हम लोगों ने कर दी, अब हम लोगों को प्रोटेक्ट करना है। तो ये जो यूआरएल है हमारा, तो ये यूआरएल हम लोगों को क्या करना है, लॉन्च सेटिंग्स में आइडेंटिटी वाला जो यूआरएल है वो हम लोगों ने कॉपी कर लिया। एंड देन फाइनली हम लोगों को कहीं यूज़ करना है ये प्रोडक्ट एपीआई वाले में, है ना। तो हम लोगों को ऑथेंटिकेशन करना है, तो ऑथोरिटी तो यही रहेगी ना हमारी, कि ऑथोरिटी यूआरएल जो रहेगा वो यही रहेगा। तो builder dot services dot add authentication हम लोग यूज़ करेंगे। authentication में कुछ सेटिंग्स हैं जो हम लोगों को करनी है। तो authentication किस प्रकार का authentication करेंगे, बैरर जो authentication है वो हम लोग इसमें यूज़ करेंगे। तो स्पेल जो मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, इतना याद रखें आप लोग। बैरर की स्पेलिंग जो है वो चेक कर लीजिए। और उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, बैरर के अंदर टोकन आप लोगों को डालना है, ठीक है। बैरर टोकन ही हम लोग यूज़ करते हैं। तो ए तो इसमें आप लोग लिखना है ऐड JWT bearer, ठीक है। ऐड JWT bearer आप लोग आप लोगों को नहीं मिलेगा तो आप लोग क्या करें, कुछ पैकेजेस हैं जो आप लोगों को इंस्टॉल करने पड़ेंगे सबसे पहले। तो वन बाई वन जो स्टेप्स हैं वो मैं फॉलो कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, और उन सभी चीज़ों को मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। जहाँ तक मेरे से होता है वहाँ तक मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और इन चीज़ सभी चीज़ों को आप लोगों को धीरे धीरे करके आप लोग जो है सीख सकते हैं। और देखिए, एक साथ अगर आप लोग किसी चीज़ को ट्राई करेंगे तो आप हो सकता है कि आप लोगों को कोई कुछ प्रॉब्लम्स आए, स्किप हो जाए कुछ सीखना। सीखने का मतलब यही होता है कि हर एक पार्ट का मतलब आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है, तब आप लोग ज़्यादा अच्छे तरीके से उस चीज़ को सीख पाएंगे। तो ये है ऐड JWT bearer आप लोग यहाँ पर डाल रहे हैं। बैरर के अंदर आप लोग जो है ऑप्शंस यूज़ कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने पोस्टमैन यूज़ किया है तो आप लोग वहाँ पर बैरर जो टोकन्स है वो डालते हैं।
ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने बोला कि इसके लिए कुछ पैकेजेस है जो हम लोगों को ज़रूरत होगी। जे डब्ल्यू टी बैरर का पैकेज है authentication dot J W T bearer, A S P net core dot authentication dot J W T bearer, और ये जो 6.0 वाला है वही आप लोग यूज़ करें, 7.0 वाले पैकेज में नहीं जाएं, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने अभी 7.0 वाला पैकेज जो है वो यूज़ नहीं किया है किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर, तो प्लीज़ वो आप लोग इंस्टॉल नहीं करें, ठीक है। तो authentication dot J W T bearer हम लोगों ने यूज़ कर लिया एंड then finally हम लोगों को ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी J W T authentication dot J W T bearer use करते ही। अब जैसा कि मैंने कहा कि आप लोगों को अथॉरिटी ऐड करनी है, तो अथॉरिटी आप लोगों की आइडेंटिटी जो आप लोगों ने यूज़ किया था उसका जो यूआरएल था जो आप लोगों ने लॉन्च सेटिंग से निकाला था वो आप लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे एज अथॉरिटी। तो ये बात भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि अथॉरिटी एज ए अथॉरिटी हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, ठीक है। चलिए यहाँ तक बात हो गई आप लोगों की। एंड then options में हम लोगों को क्या ऐड करना है, token validation parameters. Token validation parameters में हम लोगों को वैलिडेश, वैलिडेट ऑडियंस करनी है ट्रू, सॉरी फॉल्स। क्यों? क्योंकि हम लोगों को जो टोकन वैलिडे वैलिडेशन है वैलिडेट करना है उनको कि कोई अनऑथराइज्ड user जो है उसे एक्सेस ना कर सके, ठीक है। तो हम लोगों को क्या करना है, टोकन वैलिडेशन पैरामीटर्स, जो टोकन के वैलिडेशन पैरामीटर्स है, टोकन जिसको मिले वो वैलिडेट ऑडियंस जो है, वैलिडेट ऑडियंस के लिए क्या होना चाहिए, फॉल्स। तो यहाँ पर आप लोग लिखे वैलिडेट ऑडियंस और उसमें डाल दीजिए आप लोग फॉल्स, ठीक है। अब नेक्स्ट आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों ने authentication तो वैसे कर दिया, आप लोगों को ऑथराइजेशन अगर आप लोगों को करना है तो ऑथराइजेशन भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन अभी ज़रूरत आप लोगों को नहीं है। The next हम लोग आ, ये क्या कर दिया हम लोगों ने, हम लोगों ने जो आ, हमारा प्रोडक्ट एपीआई है उसको हम लोगों ने authentication स्कीम जोड़ दी। तो इसका मतलब है कि हम लोग ऑथोराइज एट्रीब्यूट उसमें ऐड कर सकते हैं, रोल्स हम लोग उसमें ऐड कर सकते हैं जो हम लोग एनोटेशन यूज़ करते हैं कंट्रोलर के अंदर। अब हम लोग ये सारा का सारा मैटर ही हम लोग यूआई प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ में ले रहे हैं। तो हम लोग जो जो जेसन फाइल है हमारी ऐप सेटिंग्स डॉट जेसन, उसमें हम लोग बेसिक यूआरआई जोड़ेंगे। बेस यूआरआई यानी जो आ, हम लोग यूज़ में कर, यूज़ में लेते हैं सभी प्रोजेक्ट्स को, जैसे कि हम लोगों को प्रोडक्ट एपीआई को भी एक्सेस करना है हमारे Web Project में ही, हम लोगों को Identity Server को ही हमारे प्रोजेक्ट में ही ऐड करना है, तो दोनों के ही हम लोग जो है जो यूआरएल है वो ऐड कर लेंगे एज ए बेस यूआरएल्स।
और एक का नाम लिख लेंगे हम लोग Product एपीआई, दूसरे का आइडेंटिटी एपीआई हम लोग लिख सकते हैं। और उन दोनों में वो जो आ, आप लोगों के लॉन्च सेटिंग्स में जो यूआरएल आते हैं, बेस यूआरएल, वही आप लोग रेंडर करेंगे। आप लोग कैस्ट आईआईएस वाले तो रेंडर करने वाले नहीं है, कैस्ट्रल वाले ही रन करेंगे। तो बेसिकली आप लोग जो है जो प्रोफाइल वाले हैं लोकल होस्ट जो है वो आप लोग यहाँ से जस्ट कॉपी एंड पेस्ट ही कीजिएगा। अगर दोनों सिमिलर है तो वहाँ पर आप लोग पोर्ट नंबर चेंज कर दीजिए, ठीक है। ओके, तो इतनी बात भी आप लोगों को समझ में आ गई। अब द नेक्स्ट वन, जैसे यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया, एक तो आइडेंटिटी का चेक पैकेज जो है वो आप लोगों को यूज़ करना है, दूसरा आप लोगों को उसका यूज़ करना है, ठीक है। अब द नेक्स्ट वन हम लोगों को क्या करना है, जो ये तो हम लोगों ने यहाँ पर यूज़ कर लिया, अब हम लोगों को Web Project के अंदर इस चीज़ को यूज़ करना है, तो authentication उसमें भी अब हम लोगों को ऐड करना पड़ेगा। तो उसमें हम लोग को कुकी authentication यूज़ करेंगे, ठीक है। ओपन आईडी कनेक्ट हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। और जो हम लोगों ने जो कॉमन डिटेल्स में ऐड किया था हमारे रोल्स, यूजर्स, क्लाइंट स्कोप और रिसोर्सेज, हम लोग उनको कॉन्फ़िगर करेंगे ऐड कुकीज़ के अंदर। तो ओपन आईडी कनेक्ट तो हम लोगों ने वहीं पर यूज़ किया था, आई ओ I D C, तो वो सारे के सारे पैरामीटर जो है हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया सेवेंटी फिफ्टी सिक्स और वो हो गया सेवेंटी फिफ्टी फाइव। ये सही तरीके से ही आप लोगों को डालना है भाई, इतना याद रखना। सेवेंटी सेवेंटी फिफ्टी सिक्स के ऊपर क्या रन हो रहा है आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों का Product एपीआई रन हो रहा है सेवेंटी फिफ्टी सिक्स के ऊपर, ठीक है। तो आप लोग जो बेस यूआरएल यहाँ पर डालेंगे सेवेंटी फिफ्टी सिक्स वो उसमें डाल दीजिए और सेवेंटी फिफ्टी फाइव आप लोग उसमें डाल दीजिए, ठीक है। यह तक हो गया आप लोगों का। अब जैसा कि मैंने बोला आप लोगों को कि हम लोगों को क्या यूज़ करना है Web Project के अंदर authentication स्कीम, कि हम लोग क्या authentication स्कीम जो है वो यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग लिखें builder dot service dot add authentication options, और इसमें डिफ़ॉल्ट स्कीम और default challenge scheme. Default scheme में आप लोग जो है कुकी स्कीम डाल सकते हैं और चैलेंज स्कीम में आप लोग ओपन आईडी कनेक्ट डाल सकते हैं।
ठीक है, ओ I D C डाल दिया। The next one is आप लोगों को कुकी ऐड करनी है, तो आप लोग लिखेंगे ऐड कुकी और जो नेम है वो कुकी का कुकी लिख दीजिए, और देन फाइनली एक्सपायरी टाइम आप लोग ऐड कीजिए कुकीज़ का, and open I D connect method आप लोग यूज़ कीजिए। लेकिन उससे पहले आप लोगों को कुछ पैकेजेस हैं वो इंस्टॉल करने पड़ेंगे, वरना add open I D connect जो है वो आप लोगों को मिलेगा ही नहीं। तो जैसे कि कुछ पैकेजेस हैं, जैसे कि tokens dot system dot identity model dot token J W T है, ओपन I D connect है, ASP.NET Core का authentication dot open I D connect, authentication वाला पैकेज आप लोगों को यूज़ करना पड़ेगा। अब्स्ट्रैक्शन वाला पैकेज अगर आप लोग यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी यूज़ कर लीजिए। तो कुछ पैकेजेस हैं जो ओपन I D connect के लिए आप लोगों को यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है। Add open I D connect method है, लेकिन इससे पहले आप लोगों को कुछ पैकेजेस हैं जो मैंने अभी बताए आप लोगों को, वो आप लोगों को ऐड करने पड़ेंगे, मस्ट है। तो ये न्यूटन सॉफ्ट डॉट जैसन वाला तो आप लोगों के पास पहले से ही इंस्टॉल्ड है, तो इसको तो इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। एक तो authentication dot open I D connect आप लोग यूज़ कर लीजिए पहला। दूसरा आप लोग जो है ये आ गया authentication वाला, तो पहला पैकेज आप लोग authentication वाला ऐड कर लीजिए। बाय डिफॉल्ट लेटेस्ट वर्जन 2.2.0 है। And then next open I D connect आप लोग यूज़ कर लीजिए। M V C dot run time आप लोग यूज़ कीजिए, razor dot run time.
रेजर रन टाइम वाला तो हम लोगों को ज़रूरत नहीं है एक्चुअली, क्योंकि वो तो ऑलरेडी हमारे पास ऑटो रीलोड वाली फीचर्स में आता है। And system identity model dot token dot J W T ये कर लीजिए, ठीक है। पैकेज इंस्टॉल करने के बाद हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को ओपन आईडी कनेक्ट यूज़ करना है। उसमें हम लोगों को अथॉरिटी ऐड करनी है, get claims from user in end point हम लोगों को ऐड करना है, क्लाइंट आईडी ऐड करनी है जो कि हम लोगों ने वहाँ पर क्रिएट की थी हमारे वाले पार्ट में, आइडेंटिटी uh, वाले पार्ट में कॉमन डिटेल्स के अंदर। और रिस्पॉन्स टाइप हम लोगों को यूज़ करना है as a code. Token validation parameter जो है हमारे क्या थे, डॉट नेम क्लेम टाइप्स था और रोल क्लेम टाइप्स था, ये दोनों ही हमारे पार्ट टोकन वैलिडेशन पैरामीटर्स में आते हैं। नेक्स्ट स्कोप भी हमारे पास वहाँ था और सेव टोकन हम लोग यहाँ पर यूज़ कर ही रहे हैं, तो फाइनली हम लोग वो यूज़ करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो ये वाला पार्ट जो है आप लोग बिल्डर डॉट कॉन्फ़िगरेशन और कहाँ से उठाएंगे, app settings dot JSON file वाली फाइल से, तो वहाँ पर बेस यूआरएल से आप लोगों के कॉलन करके आप लोग जो है आइडेंटिटी एपीआई उठा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आ गया आप लोगों के पास identity API. And the next one is आप लोगों को get claims from user in info end point आप लोगों को यूज़ करना है, तो उसमें ट्रू डाल दीजिए। क्लाइंट आईडी आप लोगों को वही सिलेक्ट करनी है जो कि कॉमन डिटेल्स में आप लोगों ने ऐड करी थी, एंड क्लाइंट सीक्रेट भी वही डालना है जो आप लोगों को ऐड आप लोगों ने ऐड किया था वहाँ पर, और रिस्पॉन्स टाइप भी वही डालना है जो आप लोगों ने आइडेंटिटी वाले में कॉमन डिटेल्स के अंदर ऐड करी थी, ठीक है।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। कुछ आउटपुट्स जो है अभी शो नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कोड बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता है, उसके बाद में आप लोगों का भी मन नहीं करता है कोड को सीखने में और चीज़ों को बनाने में, तो इसीलिए मैं थोड़ा शॉर्ट कोड ही लिखता हूँ और आप लोगों को बस समझ में आ जाना चाहिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। और मैं ये चाहता हूँ कि आप, आप लोग चीज़ों को सीखें, समझें और Technology Keeda को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Technology Keeda आप लोगों की हर वे में आप लोगों को मदद करेगा और मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग बेल आइकन को भी प्रेस करें और ज्वाइन बटन को भी क्लिक करें। अगर आप लोग ज्वाइन बटन क्लिक करके मेंबरशिप ले लेते हैं तो आप लोगों को हेल्प मिल जाती है ऑनलाइन और जो कोड है वो भी फ्रीली आप लोगों को अवेलेबल हो जाता है। तो आप लोग बहुत सारा कुछ सीख सकते हैं ज्वाइन बटन से। और मैं ये कहूँगा कि जो मेंबरशिप है वो सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ की पर मंथ है, तो आप लोग जो है नेटफ्लिक्स वगैरह में भी तो अपना जो टाइम है वो वेस्ट कर रहे हैं, छः सौ छः सौ रुपये भी देते हैं, साढ़े तीन सौ रुपये भी देते हैं। तो आप लोग जो है यहाँ पर जो है अपना कुछ जो है सीख सकते हैं Technology Keeda की ज्वाइनिंग बटन से, क्योंकि वहाँ पर कोई भी एरर आ जाता है तो आप लोगों को हेल्प मिल जाती है। ठीक है, तो ये सब कीजिए। उसके बाद में हम लोग जो है इसको कॉन्फ़िगर करेंगे, उसको ऑथोराइज से ऑथेंटिकेट जो है टोकन प्रोवाइड करेंगे हमारे वेब प्रोजेक्ट्स को। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। लेकिन प्लीज़ सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए। और अगर आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ आप लोग जो है कमेंट कर दीजिए इसमें, ताकि मैं आप लोगों की हेल्प भी कर सकूं। ठीक है, धन्यवाद।